इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं introduction to php यानि आज हम जानेंगे php अक्ष्व में क्या है इसे हम कहां यूज करते हैं और क्यूं यूज करते हैं सारा कुछ जानेंगे हम php के बारे में फ्रेंज ये आपका web development using php subject का एक topic है जिसे हम discuss कर रहा है तो फ्रेंज अभी तक आप को start करते हैं php जो है आपका वो क्या है एक open source interpreted और object oriented scripting language है यानि एक ऐसा scripting language है जो कि आपका open source है यानि free of cost आपका available है जिसे आप free of cost use कर सकते हैं download कर सकते हैं interpreted है यानि यहां पर आप interpret करते हैं इस language में किसी भी instruction को और यहां पर यह आपका object oriented है ठीक है और इसे हम use करते हैं basically php जो आपका scripting language है इसे हम server site पर use करते हैं ठीक है server site पर जब भी हमको को कोई web development करना हो कोई भी web applications बनाना हो तो हम इस php को use करते हैं ठीक है तो basically web applications कैसे होते हैं यह web applications आपके dynamic page को generate करते हैं और यह आपके server पर execute होते हैं ऐसे applications को हम php के थ्रू बनाते हैं यानि आप generally देखते होंगे जो भी आपके server site पर जो भी आपके applications यूज किया जाते हैं उसमें आपका PHP में generally हम programming करते हैं तो PHP आपका dynamic page को create करने के लिए और server पर यूज करने के लिए हम यूज करते हैं ठीक है next हम बात करते हैं PHP को create किस ने किया था तो PHP को रैसमस लर्डॉर्फ ने 1994 में create किया था लेकिन इसको हमने market में जो यह market में जो appear हुआ था यह कब हुआ था 1995 में ठीक है PHP 7.4.0 जो है वो आपका latest version है PHP का और यह आपका कब release हुआ 28 November को ठीक है कुछ important points को देखते हैं PHP के तो PHP का जो आपका सबसे पहला important point है वो है कि PHP का full form क्या है तो PHP का full form है hypertext preprocessor जनरली आपसे interview में एक question पूछते हैं कि PHP का full form क्या है तो आप बता सकते हैं hypertext preprocessor ओके PHP जो है आपका interpreted language है तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पे आपको compilation की जरुरत नहीं होती है यह एक ऐसी language है ऐसी interpreted language है जिसमें आपको compile नहीं करना पड़ता है next बात करते है PHP जो है वो आपका other scripting language से faster है जैसे कि आपका other scripting language ASP है JSP है Java server pages ठीक है यह सारी language जो आपकी scripting language है उससे आपका PHP जो है as compared to other scripting language fast है ठीक है next बात करते है PHP जो है वो आपका server side scripting language है जिसे हम dynamic content को manage करने के लिए ठीक है किसी भी website पर अगर हमें dynamic content को manage करना है तो हम PHP को use करते हैं और यह basically आपका server side scripting language है okay PHP क्या है आपका इसे हम HTML में embed करके use करते हैं यानि PHP में हम HTML का use करते हैं साथ में web applications को develop करने के लिए ठीक है PHP एक object oriented language है जैसा कि आप जानते हैं यह भी important point है PHP open source scripting language है इसके साथ साथ यह simple है simple और easy language है किसी को भी learn करने के लिए okay PHP जो है आपका server side scripting language है जैसा कि आप जानते हैं जिसे हम किसले use करते हैं dynamic web applications को design करने के लिए with the mysql database यानि mysql database के साथ हम dynamic web applications को design करने के लिए PHP का use करते हैं ठीक है यह क्या करता है यह dynamic content को handle करता है database को भी handle करता है as well as session tracking भी करता है ठीक है किसी भी web site कि जो session tracking होती है वो भी हम PHP के through करते है ठीक है तो basically PHP क्या करता है dynamic content को और database को handle करता है इसके सास्थ最जन की tracking भी करता है किसी भी web site पर okay आप अब हम बात करते हैं कि हम PHP को actually में use queue करते हैं तो आप इससे हम क्या क्या कर सकते हैं आप sessions को create कर सकते हैं ठीक है इसके साथ साथ आप cookie variables को access कर सकते हैं और cookies को set भी कर सकते हैं with the help of PHP ठीक है cookies क्या होती है जो आपकी information को store करती है ठीक है cookies के बारे में भी आगे की videos में देखेंगे तो basically PHP से आप क्या कर सकते हैं cookie variables को access कर सकते हैं और cookie को set कर सकते हैं ठीक है यह आपका PHP जो होता है वो data को encrypt करने में help करता है और इस पर आप validation भी लगा सकते हैं जिससे आप check कर सकते हैं कि वो आपका किसी चीज को किसी भी form को verify करा सकते हैं ठीक है तो यह आपका यहाँ भी PHP यूज होता है to encrypt the data okay so PHP जो है वो आपका कई सारे protocols को भी support करता है like HTTP, POP3, SNMP, LDAP, IMAP और बहुत सारे protocols ऐसे हैं जिसको आपका PHP support करता है okay PHP language को use करके हम क्या कर सकते हैं हम user को आप क्या कर सकते हैं you can control the user to access some pages of your website यानि अगर आप चाहते हैं कि आपके website पर कुई कुछ page ऐसे हैं जो आपके कोई भी user use ना कर सके तो आप वहाँ पर क्या यूज कर सकते हैं PHP language को यूज कर सकते हैं certain conditions लगा सकते हैं जिसके तुरू कोई भी user आपका कुछ अगर आप चाहते हैं कि कोई page कुछ ऐसे page हैं आपके website पर जो आपकी user के अगर users को access करता है तो वह secure नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं PHP language का use कर सकते हैं okay PHP जो है वह आपका easy to install and setup है यानि आप PHP को easily install कर सकते हैं setup कर सकते हैं और जो main reason है कि हम PHP को use क्यों करते हैं क्योंकि यह आपका best language है इसे आप easily learn कर सकते हैं okay PHP से आप क्या कर सकते हैं यह आपका additional information है कि PHP जो आप generally जानते होंगे यह आपके forms को भी handle करता है जो भी आप online forms देखते हैं जो आप form fill करते हैं online वो सारे forms जो होते हैं उनको भी handle करने का काम PHP करता है जैसे कि मान लीजे कोई भी data है ठीक है data को collect करना user से form की जो भी आप users form भरते हैं online form भरते हैं उससे क्या करता है PHP data को collect करता है और उसको database में save कर देता है ठीक है और जब भी user को उसकी जरुरत है उस information की जरुरत है वो उसको वहां से retrieve कर सकता है ठीक है for example जैसे registration form normally जो registration forms होते हैं जो भी forms होते हैं जैसे बहुत सारे jobs related forms होते है online forms जो आप fill करते हैं वो सारे आपके PHP के थ्रूं handle किये जाते हैं वहां से आपका data जो है वो user के थ्रूं लिया जाता है form फिल करने पर और वहां से data जो है वो database में भेज देते हैं with the help of PHP language okay so PHP के बारे में PHP के बारे में आपको काफी जानकारी हो गई होगी तो I think यह वीडियो यहीं तक रचते हैं next video में हम आगले topic को discuss करेंगे related to PHP so friends अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक करिएगा अपने friends के साथ share करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कु मत बूलेगा thank you for watching